Hello students, welcome back to our YouTube channel Sarvesh study. बच्चों, आज मैं आप सभी के लिए एक नई वीडियो लेकर आया हूं जिसमें मैं क्लास टेंथ Science के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा। और बच्चों, इस तरह की ढेर सारी वीडियोस मैंने अपलोड करी है केवल और केवल आपके लिए, तो उन सारी वीडियोस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाके आप वीडियो देख लीजिए। ठीक है बच्चों, तो फटाफट वीडियो को लाइक कर लीजिए और जो भी बच्चे चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर लेंगे ताकि इस तरह की इंपॉर्टेंट वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। और बच्चों, वीडियो को कतई थोड़ा सा भी स्किप मत करिएगा क्योंकि वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए हम चलते हैं अपने क्वेश्चंस पे। बच्चों, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो कि फर्स्ट नंबर का क्वेश्चन मीन्स 28 नंबर का क्वेश्चन है, कह रहा है कि the image formed by a spherical mirror is virtual, the mirror will be. कह रहा है कि स्फेरिकल मिरर के थ्रू कैसा इमेज बन रहा है, वर्चुअल इमेज बन रहा है, तो मिरर कैसा होगा। तो बच्चों, स्फेरिकल मिरर हमारा दो टाइप का होता है, एक होता है कॉन्केव मिरर और दूसरा होता है बच्चों कॉन्वेक्स मिरर। तो कॉन्केव मिरर में सिक्स कंडीशंस होती हैं और सिक्स कंडीशन में एक ऐसी कंडीशन होती है जिस केस में हमारा वर्चुअल इमेज बनता है। कब बनता है? जब हमारा जो ऑब्जेक्ट है ना बच्चों वो फोकस और पोल के बीच रखा जाता है तो हमारा वर्चुअल इमेज बनता है। और कॉन्वेक्स मिरर में बच्चों दो केसेस होते हैं और दोनों ही केसेस में हमारा वर्चुअल इमेज बनता है। तो इसका मतलब आंसर कौन सा होगा? आइदर कॉन्केव और कॉन्वेक्स, मतलब या तो कॉन्केव होगा या कॉन्वेक्स होगा, क्योंकि दोनों के ही द्वारा हम वर्चुअल इमेज बनाते हैं। ठीक है, तो ऑप्शन सी हमारा करेक्ट आंसर होगा। दूसरा क्वेश्चन दिया है 29 नंबर का, कह रहा है कि whatever be the position of the object the image formed by a mirror is virtual, erect and smaller than the object, the mirror then must be. कह रहा है कि ऑब्जेक्ट कहीं भी रखा है, किसी भी पोजीशन पे रखा है, इससे कोई मतलब नहीं है, जो इमेज बन रहा है मिरर के थ्रू वो कैसा बन रहा है, वर्चुअल, इरेक्ट और स्मॉलर बन रहा है, तो हमारा मिरर कौन सा होगा। तो बच्चों वर्चुअल, इरेक्ट और स्मॉलर इमेज किसके थ्रू बनता है? कॉन्वेक्स मिरर के थ्रू बनता है। अब आप बोलोगे कि सर ने अभी बताया कि वर्चुअल इमेज तो कॉन्केव मिरर भी बनाता है, बट बच्चों कॉन्केव मिरर जो वर्चुअल इमेज बनाता है वो वर्चुअल और इरेक्ट तो रहता है बट लार्जर इन साइज होता है। ठीक है, इस वजह से यहाँ पे कॉन्केव ऑप्शन करेक्ट नहीं होगा। तो हमारा करेक्ट आंसर कौन सा होगा? ऑप्शन सी कॉन्वेक्स मिरर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पे है आपका, थर्टी नंबर का क्वेश्चन है, कह रहा है कि the mirror used by a dentist to examine the teeth of a person. कह रहा है कि जो डेंटिस्ट होते हैं बच्चों, मतलब कि जो दांत के डॉक्टर होते हैं, वो आदमियों के दांत को एग्जामिन करते हैं, टीथ को एग्जामिन करते हैं, तो कौन सा मिरर यूज करते हैं बच्चों? आप सभी को पता है कि कॉन्केव मिरर होगा। क्यों? क्योंकि कॉन्केव मिरर के थ्रू ही हम इनलार्ज इमेज बना पाते हैं, मैग्नीफाइड इमेज बना पाते हैं। और दांत तो छोटे-छोटे, उसके दांत के अंदर हमको देखना पड़ता है, तो एकदम बहुत ही ज़्यादा उसका जूमिंग इमेज चाहिए हमको, बहुत ही बड़ा इमेज चाहिए। तो इस वजह से हम कॉन्केव मिरर यूज़ करते हैं, जिससे कि मैग्नीफाइड इमेज हम गेन कर सकें। तो हमारा करेक्ट आंसर कौन सा होगा? ऑप्शन बी, कॉन्केव मिरर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों स्क्रीन पे थर्टी फर्स्ट नंबर का क्वेश्चन है, कह रहा है कि the image formed is always virtual, the mirror can be. कह रहा है कि जो इमेज बनता है किसी मिरर के द्वारा वो हमेशा कैसा रहता है बच्चों? वर्चुअल रहता है। तो हमारा मिरर कौन सा होगा? बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है बच्चों। वर्चुअल इमेज किसके किसके द्वारा बनता है? बनता तो कॉन्केव और कॉन्वेक्स दोनों के द्वारा ही है, बट बच्चों यहाँ पे कह रहा है कि हर केसेस में वर्चुअल इमेज अगर बने तो मिरर कौन सा होगा? तो हमारा सबसे पहले कॉन्वेक्स मिरर होगा। और बच्चों इसके अलावा मैंने एक चीज़ और पढ़ाया था कि जो प्लेन मिरर होता है ना, वो भी सेम साइज का, सेम डिस्टेंस पे, ऑब्जेक्ट की सेम डिस्टेंस पे इमेज बनाता है और वर्चुअल इमेज बनाता है। इसका मतलब हमारा करेक्ट आंसर कौन सा होगा? Option C, that is correct answer, convex और प्लेन मिरर। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। थर्टी टू नंबर का क्वेश्चन है, कह रहा है कि a concave mirror can not be used as. कह रहा है कि जो कॉन्केव मिरर होता है वो किस तरीके से नहीं यूज किया जाता, किसके लिए? पहला दिया अ मैग्नीफाइंग मिरर, मैग्नीफाइंग के लिए तो यूज किया ही जाता है, अभी तो मैंने बताया डेंटिस्ट यूज करते हैं कॉन्केव मिरर को। बी दिया है अ टॉर्च रिफ्लेक्टर, ये भी इस तरीके से हम यूज करते हैं। सी दिया है अ डेंटिस्ट मिरर, ये तो अभी ऊपर भी आया था। तो ये तीनों ऑप्शन गलत हैं क्योंकि इन तीनों तरीके से हम कॉन्केव मिरर को यूज करते हैं। ठीक है, ऑप्शन डी हमारा करेक्ट आंसर है क्योंकि हमको नेगेटिव आंसर चूज करना है यहाँ पे कि किसमें जो हमारा कॉन्केव मिरर होता है वो नहीं यूज़ किया जाता। तो रियर व्यू के लिए हम कॉन्केव मिरर का यूज़ नहीं करते हैं। क्यों नहीं यूज़ करते हैं? क्योंकि हमको रियर व्यू का मतलब आप समझ रहे हो कि जो पीछे व्हीकल्स आती रहती हैं, जैसे कि मान लो कोई भी आदमी है वो कार ड्राइव कर रहा है, तो कार का जो साइड मिरर है वो हमारा कॉन्वेक्स मिरर होता है। कॉन्वेक्स क्यों लगाते हैं? क्योंकि हमको रियर व्यू देखना रहता है, मतलब पीछे जो गाड़ियाँ रहती हैं उनको स्मॉलर साइज में देखना पड़ता है। और अगर हम रियर व्यू देखने के लिए कॉन्केव मिरर का यूज़ कर देंगे तो पीछे वाली गाड़ियाँ हमको साइज से ज़्यादा बड़ी दिखेंगी, मैग्नीफाइड इमेज मिलेगा उनका, तो वहाँ पे प्रॉब्लम हो जाएगी। ठीक है, तो इस वजह से हम रियर व्यू मिरर की तरीके से नहीं यूज कर सकते कॉन्केव मिरर को।
थर्टी थ्री नंबर का क्वेश्चन है बच्चों, कह रहा है कि a boy is standing in front of and close to a spherical mirror, he finds the image of his head bigger than normal, the middle part of his body of the same size and his legs smaller than normal.
Special.
The sphere, the special mirror is made up of three types of mirrors in the following order from top downwards. बहुत ही बढ़िया और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, ध्यान दीजिएगा, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है बच्चों। कह रहा है कि एक लड़का है, वो मिरर के सामने खड़ा हुआ है, ठीक है, बहुत ही क्लोज खड़ा हुआ है, और वो क्या पाता है कि उसके जो सर का इमेज बनता है ना बच्चों, वो बिगर बनता है, बड़ा इमेज बनता है उसके सर का। और इसके अलावा क्या कह रहा है बच्चों कि जो उसके मिडिल पार्ट, बॉडी का जो मिडिल पार्ट रहता है उसका जो इमेज बनता है वो सेम साइज का बनता है, और जो लेग का इमेज बनता है उसके वो नॉर्मल बनता है, ठीक है बच्चों, स्मॉलर बनता है, सॉरी नॉर्मल से स्मॉलर बनता है, मतलब कि जितनी उसका लेग रहता है उससे छोटा बनता है। तो कह रहा है कि कौन सा मिरर होगा, मतलब कि जो मिरर इस तरह का डिज़ाइन किया गया है वो तीन टाइप के मिरर को मिला के बनाया गया है। तो फॉलोइंग ऑर्डर बताना है टॉप टू बॉटम में, मतलब ऊपर जो लार्जर बन रहा है फिर सेम साइज फिर स्मॉलर साइज, तो इस तरीके से बताना है कि कौन से तीन टाइप हमारे होंगे यहाँ पे। तो पहला ऑप्शन दिया है कॉन्वेक्स, प्लेन और कॉन्केव मिरर। तो बच्चों ये वाला ऑप्शन हमारा नहीं होगा क्योंकि पहला दिया है लार्जर इन साइज, हेड का लार्जर इमेज बनता है, तो लार्जर और मैग्नीफाइड इमेज कौन बनाता है हमारा, कॉन्केव मिरर बनाता है। तो देख लो आप जिसमें कॉन्केव होगा वही ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा, ऑप्शन सी हमारा करेक्ट आंसर होगा क्योंकि कॉन्केव मिरर दे रहा है। और बीच वाला बॉडी का मिडल पार्ट प्लेन मिरर के द्वारा बन रहा है तभी तो सेम साइज का बन रहा है, और कॉन्वेक्स थर्ड वाला दिया है मतलब लेग का जो इमेज बन रहा है वो स्मॉलर इन साइज बन रहा है, तो कॉन्वेक्स मिरर के द्वारा स्मॉलर इन साइज इमेज हम गेन करते हैं, ठीक है बच्चों। तो हमारा option C that is correct answer बच्चों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों थर्टी फोर नंबर का, कह रहा है हमसे थर्टी फोर नंबर के क्वेश्चन में कि the mirror which can form a magnified image of an object is, कह रहा है कि वो कौन सा मिरर होगा जिसके थ्रू हम मैग्नीफाइड इमेज बनाते हैं। तो अभी हम कई बार बता चुके कि मैग्नीफाइड इमेज किस मिरर के थ्रू हम गेन करते हैं, कॉन्केव मिरर के थ्रू। तो ऑप्शन हमारा सी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, थर्टी फाइव नंबर का क्वेश्चन है। थर्टी फाइव नंबर के क्वेश्चन में हमसे कह रहा है कि a real image of an object is to be obtained, the mirror required for this purposes. Real image अगर हमको गेन करना है तो हम कौन सा और मिरर लेते हैं, कौन सा बच्चों, कॉनकेव मिरर लेते हैं, तो हमारा option B that is correct answer. Next question है बच्चों, कह रहा है कि consider two statements A and B given below. 36 number का क्वेश्चन है, उसमें कह रहा है कि दो स्टेटमेंट कंसीडर करो जो कि नीचे दिए गए हैं। पहला ए स्टेटमेंट है, कह रहा है कि real image is always inverted, real image हमेशा इन्वर्टेड होता है, बहुत अच्छी बात है, होता भी है हमारा। और बी ऑप्शन दिया है virtual image is always erect, ये भी सही दिया है, एकदम करेक्ट दिया है। तो कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे क्या है, करेक्ट है, कंसीडर करना है। मतलब कि अब यहाँ पे देखो ऑप्शन क्या दे रहा है, out of these two statements, इन दोनों ही स्टेटमेंट में ऑप्शन ए दिया है ओनली ए इज ट्रू, गलत है, दोनों ट्रू है भाई। बी दिया है ओनली बी इज ट्रू, ये भी गलत है क्योंकि दोनों ट्रू है। ऑप्शन सी हमारा करेक्ट आंसर हुआ क्योंकि कह रहा है both A and B are true. ठीक है बच्चों, तो करेक्ट आंसर हमारा कौन सा होगा, ऑप्शन सी हमारा करेक्ट आंसर होगा। ठीक है बच्चों।